गुजरात विधायन सबाद चुनाव में बीजेपी को 182 में से सिर्फ 99 सीटे ही मिली जिस पर विपक्ष ने 99 का फेर बोलकर तंज भी कसा था 22 सालों में ऐसा पहली बार हुआ था कि बीजेपी को 100 से कम सीटे मिली लेकिन गुजरात मुख्यमंत्री के नाम के ऐलान से पहले बीजेपी के लिए खुशकबरी आ गई लुनावाडा विधानसभा शेत्र से चुनाव जीतने वाले निर्दलिये विधायक रतन सिंग राथोड ने बीजेपी को बिना शर्ट समर्थन देने का ऐलान कर दिया है रतन सिंग राथोड ने राज्यपाल को खत लिखकर अपना समर्थन देने की बात कही इस तरह राथोड के समर्थन देने से बीजेपी को 182 सदस्तिय विधान सभा में 100 विधायकों का समर्थन हासल हो गया है आपको बता दे कि रतन सिंग राथोड कॉंग्रेस से बगावत कर लुना वाडा विधान सभा शेत्र से निर्दलिय मैदान में उतरे थे कॉंग्रेस ने उन्हें टिकेट नहीं दिया था जिसके चलते उन्हें निर्दलिय मैदान में उतरना पड़ा जिसके लिए कॉंग्रेस ने उन्हें छे साल के लिए पार्टी से निशकासित भी कर दिया इसके बावजूद वे चुनाव जीत गए और बिना किसी शर्थ समर्थन कर BJP की सेंचुरी पूरी कर दी देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहें स्वेंट टुडे हमारे और नए अपडेट्स जानने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा चैनल और प्रेस करें बेल आइकन ताकि कोई वीडियो मिशना हो